आज की इस एपिसोड में हम डिसकस करने वाले हैं JP Power Stock के बारे में और साथ में रिनिका सुगर को डिसकस करेंगे JP Power के Stock में देखेंगे तो Delivery around 40% और Technically ये Stock ने पिछले 1 week में around 20% तक के रिटरंस दिये हैं हमने आपसे strongly कहा कि इस Stock का जो एक major resistance है वो 9 रूपीज के आसपास का है 9 रूपीज के उपर का closing immediate target 11 रूपीज तो 50 पैसे तो 12 रूपीज जो कि within maximum 10 to 12 15 days में दिख सकता है और जो next target निखल के आ रहा है आप देखेंगे टेकनिकली weekly chart में तो 28 to 30 तक के levels यानि कि यहां से 200% तक का easy levels दिख सकता है जहां Stop Loss 7 रूपीज के नीचे के SL को follow करेंगे इस समय इस Stock में जो trend है वो अभी भी pending है वो pending trend surely इस Stock में uptrend होते विए दिखने वाला है दूसरा आज हमने देखा कि सुगर स्टॉक में काफी बेतरीन ट्रेड नजर आए लास्ट ट्रेडिंग से आवर में और रेनु का सुगर one of my stock है जो मेरे डाडार पे है इस स्टॉक में 47 के नीचे के SL को follow करेंगे for target of 65-70 तक के लेविल्स रेनु का सुगर में स्योरली आपको देखने को मिल सकता है